कॉंग्रिस के दिगज विधायक, डाक्टर सीपी जोशी के राजनीती में नई पारी शुरू हो गई है जोशी को विधान सभा का सर्व सम्मती से अध्यक्ष चुन लिया गया है अब गुरुवार को सदन में राजपाल का भी भाशन होगा और क्या खास रहा आज विधान सभा में देखिया हमारी खास रेपोर्ट पंद्रहवी विधान सभा के पहले सत्र के दूसरे दिन विधायक हेमाराम चौधरी को शबत दिलाई गई और बाद में स्पीकर के पद पर सीपी जोशी का निर्विरोध चुनाव हुआ सीपी जोशी के विधान सभा ध्यक्ष निर्वाचित होने पर सबसे पहले मुख्यमंत्री अशोग गहलोत ने सदन की ओर से उन्हें बधाई दी गहलोत ने कहा के सदन से आपका रिष्टा 38 साल पुराना है सभी पार्टियों ने आपके नाम का प्रस्ताव किया है इस कारण विधान सभा ध्यक्ष के तौर पर आपके जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है मैं अपनी ओर से पूरे सदन की ओर से सबसे पहले मैं आपको बहुत-बहुत मुभारिवाद आपके नाम का प्रस्ताव पक्षने भी पक्षने मेवार के ही भाजपा के दिगज नेता प्रत्वक्ष गुलाबचंद काटारिया ने भी सीपी जोशी को बढ़ाई दी काटारिया ने कहा कि सदन को चलाने में आपका अनुभव काम आएगा राजेंद्र राठोड और सैयम लोड़ा के अलावा दिव्या मदेरणा ने भी सीपी जोशी को सदन में बढ़ाई दी राज़स्तान विदान सभा के इस रोच पद पर पक्ष और विपक्ष के सभी बंदों ने मिलकर एक मत से आपको ये गरिमा वैपद सब की सहमती से प्राप्त हुआ उसके लिए मैं आपको हरदय से और मेरी पायटी की तरफ से बहुत बढ़ा ही देता हूँ मैं आपको आश्वस्त करता हूँ कि हम प्रतिवक्ष नाते जन्ता के हर हित की रक्षा के लिए कटिबद्द हैं और उसके अनुसार अपने आचरण के द्वारा राज़स्तान की जन्ता को आश्वस्त करते हैं कि जो आपके द्वारा मेंडेट हमको मिला है हम उसको सरमाथे पर रखकर स्वीकार करते हैं और लोक तंतर की इस गाड़ी को पक्स और विपक्स दोनों मिल करें इस लोक तंतर को उंचाई पर ले जाने का प्रीट में करें अध्यक्स मोदें आपका संसधिय ग्यान आपका अन्बव आपकी कुसागर बुद्दी आपके निर्णे लेने के शम्ता, आपकी निर्णता और आपकी निस्पक्स्ता निस्चित तोर पर इस आसन को सुसोबित करेगी अदक्समोदे ये विक्रमा दित्य का आसन है ये आसन वो आसन है जहां आप सुन सकते हैं देख सकते हैं पर कम बोलते हैं अद्धक्समोदे राजिस्तान विधान सबा का शांदार संसदी एतियास रहा है गरीमापुर्ण एतियास रहा है और मुँमीद करता हूँ अद्धक्समोदे का आपके नितुर्त में ये इतियास और आगे बढ़ेगा बधाई भाशन के दोरान ही सदन में हंगामे की भी स्थिती बनी विधाईक हनुमान बेनिवाल ने बधाई संबोधन में पिछली सरकार पर निशान असाधा साथ ही पूर्वी स्पीकर की कारिशेली पर भी सवाल उठाए सैयम लोड़ा ने भी पिछली गलतियों पर सवाल इसके बाद मीडिया से बाचीत में सीपी जोशी ने कहा कि वे परमपराओं और नियमों के आधार पर सभी के सहयोग से सदन को चलाएंगे गुर्वार को विधान सभा में राजिपाल का अभिभाशन होगा और अगले दिन इस पर डिबेट शुरू हो जाएगा बीजेपी और कॉंग्रिस ने सदन में विधायक दल की मीटिंग करके आगामी रणनीती भी तैकर दी है बविशी का सदन हालांकि किस तरह चलेगा इसकी बानगी भी देखने को मिले लेकिन नए स्पिकर अब किस तरह इस चलेटी से पार पाएंगी ये भी देखना होगा जिनो रेपोर्ट पर्स्ट इंडिया न्यूज जिनो रेखना होगा